Hello friends, Competition Community के SSC, CGL और CHSL प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करते हैं प्रैक्टिस सेट वन को, क्योंकि इसके प्रीवियस सेशंस में हमने साइंस के बहुत सारे लेक्चर्स को ऑलरेडी कवर कर रखा है। अब हम प्रैक्टिस सेट वन में देखते हैं साइंस के कुछ questions को जो SSC, CGL और CHSL दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए questions इंपॉर्टेंट होगा। तो देखिए, सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन, एंजाइम मूलतः क्या है? What is an enzyme basically? क्या ये फैट है, क्या ये शुगर है, क्या ये प्रोटीन है या विटामिन है? तो याद रखना सभी enzymes, all enzymes are proteins, ठीक है, सभी एंजाइम प्रोटीन होते हैं। So option C is the correct answer. ठीक है, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि है, the largest gland in the human body is, क्या ये पैंक्रियाज है, लीवर है, और सलाइवरी ग्लैंड है या एड्रिनल ग्लैंड है? तो हमने सेशन के दौरान कवर कर रखा था कि लीवर जो है सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड है, याद रखेंगे, तो B is the right answer. ठीक है, आगे चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर कि गाल ब्लेडर या पित्ताशय में उपस्थित पत्थर निम्नलिखित में से किसका पाचन प्रभावित करता है? पहले तो ये जो स्टोन बनता है, पथरी कह सकते हैं, तो वो क्या, क्या होता है बेसिकली? वो कैल्शियम ऑक्सलेट होता है। तो कैल्शियम ऑक्सलेट होता है तो किसके पाचन को, को प्रभावित करता है? प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट या न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, तो यहाँ पे तो प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड जो है उसी से सिमिलर एमिनो एसिड से रिलेटेड वाला पार्ट हो गया। इसके बाद देखते हैं फैट और कार्बोहाइड्रेट में, तो कार्बोहाइड्रेट का नहीं होता, फैट का होता है। आपको बताया पता होगा कि पित्ताशय में बेसिकली होता क्या है, गाल ब्लेडर में बेसिकली क्या होता है कि, अ, लाइक लीवर से जो सीक्रेट होने वाले, अ, लाइक कह सकते हैं पित्त या बाइल जूस जो होता है वो सीधा सीक्रेट होके आता है और इसी पित्ताशय में यानी कि गाल ब्लेडर में वो स्टोर होता है। और ये किसमें मदद करता है? इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट। तो फैट्स का रिलेशन सीधा सीधा दिख रहा है, तो यहाँ पे वसा के पाचन में ये सीधा सीधा इसका वसा को ब्रेक डाउन करेगा, इमल्सिफिकेशन करेगा, ठीक है, इमल्सीकरण करेगा, तो इसलिए इसका आंसर बी है, याद रखेंगे। यकृत और मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होती है, तो ऊर्जा बेसिकली क्या होती है? ग्लूकोज होती है। ग्लूकोज एक्चुअल में इसी को हम एनर्जी के फॉर्म में कहते हैं, ठीक है। तो ग्लूकोज जब बहुत जगह स्टोर होगी तो उसे क्या कहेंगे? ग्लाइकोजन कहेंगे। तो किस फॉर्म में होगी? क्या कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन या glycogen? So D is the right answer. As a glycogen के तौर पे ये स्टोर होती है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखेंगे लीवर और मसल्स में ये स्टोर होती है ग्लाइकोजन। जब एक्सेस, जब एनर्जी का रिक्वायर्ड होगी तो यही ग्लाइकोजन टूट के फिर ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है, ठीक। निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम प्रोटीन को एमिनो एसिड में विघटित कर देता है, यानी कि हम ब्रेक डाउन करेंगे प्रोटीन को तो किसमें कन्वर्ट होगा? वो एमिनो एसिड में कन्वर्ट होगा। तो ये कि, किसमें मदद का कौन है? पेप्सिन, लैक्टेज, यूरिएज या जाइमेज। याद रखना पेप्सिनोजन में के केस में हम देखते हैं पेप्सिन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करता है बेसिकली वो पेप्सिन जो है निष्क्रिय पेप्सिनोजन को सक्रिय पेप्सिन में कन्वर्ट करता है और ये प्रोटीन के पाचन में ये मदद करता है, ठीक है। तो एमिनो एसिड के विघटन में कौन मदद करेगा? पेप्सिन, ठीक। स्तनधारियों में स्व, में, में श्वसन में होता क्या है? Respiration takes place in mammals. क्या क्या होता है? क्या क्लोम्स के द्वारा होते हैं, लाइक बाई ट्रैकिया के द्वारा होता है, स्किन के द्वारा होता है, और या जैसे कि देखते हैं यहाँ पे फुफ्फुस या फेफड़ा के द्वारा, लंग्स के द्वारा होता है। तो याद रखेंगे ये क्या है? मैमल्स है। मैमल्स क्या होते हैं? डेवलप टाइप के एनिमल्स होते हैं, और जितने भी प्रिमिटिव टाइप के एनिमल्स होते हैं वो इनवर्टिब्रेट्स होते हैं। सभी इनवर्टिब्रेट्स या अकशेरुकों में रीढ़ की हड्डी या वर्टिब्रल कॉलम नहीं होती, ठीक है। लेकिन मैमल्स में क्या होती है? सभी में वर्टिब्रल कॉलम या रीढ़ की हड्डी होती है। तो जिसमें जो इनवर्टिब्रेट्स होते हैं वो प्रिमिटिव टाइप के एनिमल्स होते हैं, जो वर्टिब्रेट्स होते हैं वो एडवांस टाइप के एनिमल्स होते हैं, जैसे कि मैमल्स। तो मैमल्स में क्या है, जितने भी ऑर्गन्स पे मिलेगा वो भी डेवलप टाइप का दिखेगा। जैसे ये सभी क्या है, आपके रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स हैं, क्लोम्स भी रेस्पिरेटरी ऑर्गन है, ट्रेकिया भी है, स्किन भी से भी कुछ लोग सांस लेते हैं, कुछ एनिमल्स जो प्रिमिटिव टाइप के होते हैं। बट जब लंग्स की बात करेंगे ये एडवांस टाइप का एनिमल है, मतलब ये क्या है बेसिकली, ये इसका आंसर मैमल्स के केस में लंग्स होगा। याद रखेंगे सभी मैमल्स में ये सभी लंग्स होंगे, भले उनके साइज अलग-अलग हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम कि मानव शरीर में कौन सा भाग शरीर के ताप को नियंत्रित करता है। तो ये देखो ब्लड सर्कुलेशन में हार्ट काम करेगा, है ना, आ, आ, जो गैस का एक्सचेंज होता है कार्बन डाइऑक्साइड और सीओ, आ, सीओ टू और ऑक्सीजन में के केस में या फेफड़ा काम करेगा। लीवर का काम अलग होता है, किडनी का काम फिल्ट्रेशन का होता है, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली देख क्या रहे हैं कि ये ब्लड से रिलेटेड है, ये क्या है, एयर से रिलेटेड है। तो यहाँ पे कौन सा बार, शरीर का ताप। तो जब हम लंग्स में लेते हैं तो लंग्स में हम क्या कौन कौन से सांस लेते हैं तो जाता है सीधा, हमको पढ़ रखे हैं ऑलरेडी, जिसमें कि हमको नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड सब चीजें चली जाती हैं। और नाइट्रोजन एज इट इज 78% हम लेते रहते हैं, वो एमिशन में भी यानी एक्सपिरेशन में भी वो 78% निकल जाता है। अब जो क्या बचता है O2, CO2 वगैरह जो बचता है, बेसिकली ये टेम्परेचर, टेम्परेचर का सीधा सीधा रिलेशन इसी के साथ होता है। तो याद रखेंगे शरीर के ताप को नियंत्रित करने में फेफड़े का काम होता है, लंग्स का काम होता है, ठीक है, क्लियर हो गया। तो इसका आंसर बी है। जब रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी आती है तो श्वास की गति क्या होनी चाहिए? भाई ऑक्सीजन की सांद्रता में ऑक्सीजन क्या कैरी करके ले चलता, ऑक्सीजन जो है हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को कैरी करके ऑक्सी हीमोग्लोबिन के तौर पे क्या करेगा, लाइक ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है। अब जब इसकी सांद्रता में कमी आती है तो श्वास की गति, मतलब ऑक्सीजन रिक्वायर्ड है, ऑक्सीजन की रिक्वायर्ड तो सांस ज्यादा से है ना इनहेल करना पड़ेगा, अंदर लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या है, क्या सांस कम हो जाती है गति या बढ़ जाती है? तो ऑब्वियसली बढ़नी चाहिए, तो बढ़ेगी तो क्योंकि सांस ऑक्सीजन की कमी है बॉडी में तो ज्यादा बढ़ेगी, तो हम इनहेल ज्यादा करेंगे, सांस अंदर ज्यादा लेंगे, तो ये इसका आंसर है। ठीक, अब देखते हैं श्वसन क्रिया में वायु के कौन से घटक की मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता। अभी जस्ट मैंने बताया कि 78% क्या है, नाइट्रोजन हम लेते हैं, वो एज इट इज जो है अंदर जाती है, फिर वही चीजें बाहर निकल आती है सेम परसेंटेज। तो कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, जल वाष्प, nitrogen, option D is the right answer. मानव शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन किसके माध्यम से होता है? अभी हमने पढ़ा हीमोग्लोबिन, तो हीमोग्लोबिन के केस में याद रखेंगे है ना, हीमोग्लोबिन, उसके बाद देखो प्लाज्मा भी है, तो अब तीसरा ऑप्शन ए और बी दोनों है और चौथा प्लेटलेट है, तो कौन सा आंसर होगा? देखो मेजोरिटी जो है 90% सब हीमोग्लोबिन ही कर लेता है, ठीक है, और बाकी सब चीजें 90 प्लस से भी ज्यादा चीजें हीमोग्लोबिन कर लेता है, बच, बचा हुआ क्या है, रुधिर प्लाज्मा या ब्लड प्लाज्मा, तो ब्लड प्लाज्मा भी कैरी करता है, तो ऑप्शन सी ए और बी दोनों होगा, यानी कि हीमोग्लोबिन और प्लाज्मा दोनों कैरी करता है। आपको ये पॉइंट मैंने बताया भी था, याद करिए कि, अ, लाइक जब भी हम तीन केस लेते हैं, एक केस होता है H B haemoglobin plus oxygen, क्या बनेगा, ऑक्सी हीमोग्लोबिन, ठीक है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनता है, बट हीमोग्लोबिन प्लस CO2, तो ये इसको मैंने क्या कहा था, कार्ब, कार्बामिनो, कार्बामिनो हीमोग्लोबिन बनता है। और जब H B plus carbon monoxide होता है तो कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनता है, ठीक है। अब सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, ठीक है। उसके बाद रिएक्टिव कौन होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है, उससे कम एक्टिव होता है ऑक्सीजन। तो याद रखना जब भी घुटन महसूस होती है ना, दम घुटना जिसे हम कहते हैं, वो because of this carboxy haemoglobin होता है, ठीक है, जिसमें कि वो ज्यादा रिएक्टिव होता है तो जल्दी ये बाइंडिंग बना लेता है, इसके साथ रिएक्शन कर लेता है, ठीक। तो ये बात है सभी को क्लियर हो गई। आगे चलें तो आगे हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर 11 को। क्वेश्चन नंबर 11, रक्त समूह की खोज की थी, डिस्कवरी ब्लड ग्रुप्स, तो क्या क्या Alexander Fleming, William Harvey, Robert Koch, Karl Landsteiner. याद करिए मैंने आपको बताया था लैंडस्टीनर साहब ने ब्लड ग्रुप की खोज की थी, ए बी ओ, ठीक है, ए बी पॉजिटिव, ठीक है, ये सब चीजें जो हैं आप देख, मैंने बताया था लैंडस्टीनर साहब ने अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी, विलियम हार्वे ने सर्कुलेटरी सिस्टम की खोज की थी, ठीक है, याद रखेंगे। ट्वेल्व क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप सिस्टोलिक वर्सेस डायस्टोलिक होता है।
ठीक है, ब्लड प्रेशर जब मेजरिंग किया जाता है तो याद रखना 120 बाई एटी होता है, ठीक है, 120 बाई एटी जो इसका सिस्टोलिक बताता है, सिस्टोलिक क्या बताएगा आपका 120, डायस्टोलिक बताएगा 80 मिलीमीटर, ठीक है, H G, M M H G कहते हैं, ठीक। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के शरीर का रक्त का पीएच मान कितना होता है? पीएच जो होता है हमने बताया था एग्जैक्ट सेवन हो तो न्यूट्रल, बिलो सेवन हो तो एसिडिक, बिलो अबव सेवन हो तो बेसिक, तो यह होता है हल्का बेसिक होता है सेवन पॉइंट फोर, आंसर सी। ठीक है, मानव के श्वेत रक्त कणिका डब्ल्यूबीसी का व्यास होता है लगभग जीरो जीरो सेवन, याद रखना zero point zero zero seven M M, ठीक है, ये डब्ल्यूबीसी का साइज है, डब्ल्यूबीसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो आपके बॉडी का एक कहना चाहिए पहरेदार भी उसे कहा जाता है, क्योंकि वो आपकी प्रतिरक्षा को बढ़ाता है। सूची ए को सूची बी से सुमेलित कीजिए, मैच द फॉलोइंग, ठीक है, यहाँ पे दिया हुआ है देखो ऑर्गन्स का नाम, दूसरा इसका फंक्शन दिया हुआ है। किडनी का क्या काम होता है? किडनी का काम होता है बेसिकली क्या करेंगे, यहाँ पे दिया हुआ ऑप्शन क्या यूरिया निर्माण, सीओ टू निष्कासन, मूत्र निर्माण या त्वचा। तो ए का क्या होना चाहिए, ये प्यूरिफिकेशन, तो ए का थ्री है, देखो यहाँ पे ए का थ्री है क्या, यस ए का थ्री है, ये आपके दिख गए, बट दो दिख गए, तो बी और डी तो ऐसे ही गलत हो गए। इसके बाद यकृत या लीवर का देखो, लीवर का काम क्या होता है यहाँ पे, सीधा सीधा आ, बचा हुआ क्या है, यूरिया का निर्माण, यस यूरिया निर्माण में होता है, थ्री का जो है यहाँ पे वन हो गया। उसके बाद स्वेद ग्रंथियां, स्वीट ग्लैंड्स जो होती हैं बेसिकली क्या होती है, स्वीट लाइक सीओ टू का निष्कासन करती हैं या त्वचा के से रिलेटेड है। देखो तो श्वेत ग्रंथियां आपकी स्किन से क्या है, पसीना बाहर निकलता है, तो सी का फोर होना चाहिए, तो सी का फोर देखो, सी का फोर है, ठीक है, तो ये भी हो गया, ठीक है, तो ये तीनों चीजें मैच कर रही हैं। अब देखो लंग्स का क्या हो जाएगा, यहाँ पे CO2 का एमिशन, CO2 का रिमूवल, निष्कासन, तो क्या देखो डी का फोर, डी का टू होना चाहिए, तो डी का टू होना चाहिए, तो option C is the right answer, option C इसका सही उत्तर है। क्लियर हो गया। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में अगर आप देखें यहाँ पे, तो अल्कोहल के निराविशन में निम्नलिखित में मानव अंगों में कौन सा उत्तरदायी है? जो अल्कोहलिक होते हैं उनका लंग्स खराब होता है, उनका जो है लीवर खराब होता है, याद रखना। तो सीधा सीधा रिलेशन बना सकते हैं, है ना, लंग्स से कोई रिलेशन नहीं होता, हार्ट से रिलेशन होता है लेकिन इनडायरेक्टली होता है, किडनी से भी इनडायरेक्टली होता है, लेकिन सीधा सीधा इसके निरावेशन में, यानी कि which human organ is responsible for elimination of alcohol, ठीक है, तो अल्कोहल से सबसे रिलेटेड होता है लीवर, ठीक, तो लीवर इसका सही आंसर है। एक स्वस्थ मनुष्य एक दिन में निम्नलिखित में से निम्नलिखित में कितनी मात्रा जो है यूरिन के रूप में बाहर निकालता है, पेशाब करता है, तो यहाँ याद रखना 1.5 लीटर के आसपास जो होता है आप ये इसका जो है निष्कासन करता है, कुछ सोर्सेस में से ज्यादा भी दिया होगा, ठीक है, बट इन जनरली आप डेढ़ से दो लीटर वाला आंसर आप ले सकते हैं, ठीक है। ये बातें सभी क्लियर हो गई। आगे बढ़े तो आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जिसमें कि देखते हैं मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग बुद्धि, स्मृति और भावनाओं का केंद्र होता है। मैंने बताया था जिनका सेरेब्रम स्ट्रांग होता है, डेवलप होता है, वो ज्यादा इंटेलिजेंट टाइप के पर्सन होते हैं। तो यहाँ पे देखो medulla oblongata, cerebrum, brain cavity या सेरिबेलम। तो सेरिब्रम आंसर है, ठीक है, क्योंकि जिनका सेरिब्रम डेवलप है वो ज्यादा इंटेलिजेंट होता है, ठीक है। शरीर का तापक्रम नियंत्रित कौन करता है? क्या थैलेमस करता है, हाइपोथैलेमस करता है, सेरेबेलम करता है या मेडुला ऑब्लांगेटा करता है? हाइपोथैलेमस जो होता है यह इसका क्या करता है, तापक्रम नियंत्रित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम कि कशेरुक रज्जु स्पाइनल कॉर्ड में कितनी जोड़ी तंत्रिकाएं निकलती हैं? तो याद रखना 31 पेयर्स निकलता है, 31 पेयर्स, इसे भी मैंने बताया हुआ था। शरीर श्वसन का नियंत्रण मस्तिष्क में कि किस भाग से किया जाता है? ठीक है, मेडुला या सेरेब सेरेबेलम, ठीक है। सीधा सीधा यहाँ पे देखिए इस बात को कि सेरेबेलर या अनुमस्तिष्क, ठीक है, सेरेबेलम है एक्चुअल में, ठीक है। उसके बाद देखते हैं मेडुला ऑब्लांगेटा या ऑल्फैक्टरी लोब। ऑल्फैक्टरी लोब तो इसके सूंघने उंघने से रिलेटेड हो गया। तो श्वसन का नियंत्रण याद रखना मेडुला ऑब्लांगेटा से होता है, ठीक है। ये मैंने ब्रेन वाले टॉपिक में बताया था सबके अपने अपने फंक्शन और लर्न करने का तरीका, ठीक है। अगर नहीं देखें तो उसे जरूर वॉच कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ईईजी जिस अंग की कार्यप्रणाली प्रकट होती है, ईईजी देखो ईसीजी है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, और ईईजी की जब बात करते हैं इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ, ठीक है, इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ। तो सबसे पहले लीवर को काट दो, ईयर को काट दो, और यहाँ पे हार्ट होता तो ईसीजी होता, तो ब्रेन होगा तो क्या है, ईईजी होता है, ठीक है। ये बातें आपको याद रखनी है। इसके बाद देखते हैं कौन सा हार्मोन लड़ो और उड़ो हार्मोन कहलाता है, which hormone is called the fight and flight hormone. अचानक से आप जा रहे हैं, जा रहे हैं, अचानक से कुछ सडनली चीजें आ जाती हैं और क्विक एक्शन आपको लेना है, जैसे सांप आ गया अचानक से, आपको भागना है तुरंत, तो वो उस समय कौन हेल्प करता है, यही एड्रीनेलिन भाग जो है आपको हेल्प करता है, उसी हार्मोन के लड़ो और उड़ो, या फिर हम तुरंत इंस्टेंट जो डिसीजन लेते हैं इसी एड्रीनेलिन हार्मोन के को कहते हैं, ठीक है। और इंसुलिन हार्मोन तो उसके आपके ब्लड शुगर से रिलेटेड है, एस्ट्रोजन और ऑक्सीटोसिन आपकी रिप्रोडक्टिव पार्ट से रिलेटेड है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि ये लास्ट क्वेश्चन होगा आज के सेशन का, ट्वेंटी फिफ्थ नंबर का, ठीक है। ट्वेंटी फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पे कि निम्नलिखित में मनुष्य में कौन सी ग्रंथि वाहिनी विहीन है, डक्टलेस है। तो याद रखना यकृत, पसीने की ग्रंथि या अंतःस्रावी ग्रंथियां, गुर्दा, यह सब चीजें दी हुई हैं। तो अंतःस्रावी ग्रंथियां जो इंडोक्राइन ग्लैंड होती हैं वो डक्टलेस होती हैं। जैसे कि कोई यहाँ पे इस प्रकार अंदर जो है फ्लो हुआ, फ्लो हुआ तो ये डक्ट या ट्यूबुल्स या नलिका में बहती है, लेकिन इंडोक्राइन ग्लैंड्स जो होते हैं वो डक्टलेस होती हैं। तो इस प्रकार ये आपने इसका आंसर क्या लिया है, सी लिया है। ठीक, तो आज के सेशन में हम इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट प्रैक्टिस सेशन में कुछ और क्वेश्चन लेकर आएंगे जिससे कि आपको और ज्यादा से ज्यादा चीजें सॉल्व करने में आपको हेल्प मिलेगी। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much, have a nice day.